Hello my dear students, welcome to emasterji. यहाँ पे देखेंगे स्टूडेंट्स, ये एक्सरसाइज 3.5 का क्वेश्चन नंबर 4 का थर्ड पार्ट है। इसमें क्या कह रहा है, क्योंकि ये वर्ड प्रॉब्लम है तो इसलिए सबसे पहले हम इसका रोड मैप बनाएंगे और उसके बाद करेंगे इसको सॉल्व। तो कह रहा है Yash scored 40 marks in a test. एक test में Yash के मार्क्स आए 40 in a test, getting 3 marks for each right answer. Right answer के लिए उसको 3 marks मिलते हैं and losing 1 mark for wrong answer. Wrong answer के लिए माइनस वन होता है, इसमें प्लस वन होता है, इसमें माइनस थ्री होता है। Had 4 marks been awarded for each correct answer and 2 marks be deducted for each incorrect answer. अगर इसी के जगह ये कंडीशन पे पहले पे कितने मार्क्स थे, 40 मार्क्स थे। अगर इसी में चेंज हो जाए, अगर वो 4 मार्क्स देता करेक्ट पे और गलत पे माइनस टू काटता तो उसके कितने नंबर आते हैं, उसके 50 मार्क्स। ठीक है, इस बात को समझना। यही बात कह रहा है, had 4 marks been awarded for each correct answer and 2 marks been deducted for each incorrect answer. Incorrect के लिए 2 कटेगा, करेक्ट के लिए 4 मिलेगा। Then Yash would have scored 50 marks. अगर ऐसा कंडीशन होता तो उसको 50 नंबर आ सकते थे। How many questions were there in the test, तो कह रहा है test में कितने क्वेश्चंस थे। ठीक है, तो यहाँ पे ध्यान से देखने वाली चीज है कि करेक्ट और रॉन्ग ये दोनों अगर आंसर हमने निकाल, क्वेश्चन निकाल लिए, नंबर ऑफ क्वेश्चंस, तो हमारा काम बन जाएगा। तो सबसे पहले हम मान लेते हैं करेक्ट क्वेश्चंस कितने हैं और रॉन्ग आंसर्स, रॉन्ग क्वेश्चंस कितने हैं। Let number of correct answer question, correct answer question be x and number of wrong answer question be y। ठीक है, तो पहले कंडीशन को लेते हैं। पहले कंडीशन में तो क्या लिखेंगे, according to question, according to उसके मार्क्स आ रहे हैं 40। कब 3, अगर मतलब मान लो हमने सही आंसर कितने किए थे, उसने सही आंसर किए एक्स, सही क्वेश्चंस के जवाब दिए, जो सही जवाब दिए होंगे वो क्वेश्चंस एक्स हैं, तो हर क्वेश्चन में 3 नंबर मिलेगा, तो कितने नंबर मिले होंगे, तो थ्री एक्स।
और कट गए कितने नंबर, तो हर जो जितने क्वेश्चन गलत जवाब दिए, कितने y गलत जवाब दिए, तो हर पे माइनस वन होगा, तो क्या होगा माइनस वन इंटू वाई, तो माइनस वाई, है ना। और ये दोनों मिला के कितना आ गया, तो 40 नंबर। ये हो गया पहला इक्वेशन। इसी तरीके से सेकंड कंडीशन में क्या हो जाएगा, तो फोर एक्स और माइनस में two y is equal to how much they will get, fifty. ये हो गया सेकेंड इक्वेशन। ठीक है, ये दो इक्वेशन बन गई। तो कह रहा है इसका सॉल्यूशन निकालो, तो निकाल लेते हैं, ध्यान से देखिएगा। तो यहाँ पे देखो इन दोनों को मैं और सिंप्लीफाई करके क्या कर सकता हूँ, यहाँ पे से टू कॉमन ले लूंगा, मेरा काम बन जाएगा। तो यहाँ टू कॉमन लूंगा तो ये मेरा two x minus y is equal to fifty हो जाएगा। तो ये टू डिवाइड में चला जाएगा, तो two x minus y is equal to twenty five हो गया। ये मेरा थर्ड इक्वेशन। ठीक है, ये बात सभी लोगों को समझ में आनी चाहिए यहाँ तो। बेटा माइनस वाई इसीलिए किया, ये समझने की चीज कि मान लो मेरे दस क्वेश्चन सही होते, टोटल क्वेश्चन थे पंद्रह, कितने थे टोटल पंद्रह क्वेश्चन थे जिसमें दस सही थे, तो मेरे मार्क्स कितने आएंगे। तो यहाँ पे देखो दस क्वेश्चन सही थे तो दस गुना तीन मार्क्स मिला, और ये तो हो गया सही के नंबर, और लेकिन पांच क्वेश्चन गलत भी तो किए, पंद्रह में से पांच गलत किए, दस सही किए थे, तो पांच जो गलत किए उसमें से माइनस वन, तो माइनस वन इंटू में फाइव, तो टोटल मार्क्स कितना होगा, इसको ऐड करेंगे और ये माइनस करेंगे। समझ में आ रहा है? तो वही चीज किया, x मेरे करेक्ट क्वेश्चन थे तो x इंटू थ्री मार्क्स जुड़ गए, और उसमें से माइनस करना है कितना, क्योंकि y क्वेश्चन गलत किया और हर क्वेश्चन में माइनस वन करना है, तो y इंटू माइनस वन तो मतलब माइनस वाई करेंगे। और इसी तरीके से सेकंड कंडीशन में क्या था, माइनस टू करेंगे, तो इसलिए माइनस टू इंटू वाई, इतने क्वेश्चन थे y इसलिए उसको माइनस किया। ठीक है, तो इस तरीके से हमारा ये इक्वेशन बनेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था यहाँ पे। ठीक है, तो यहाँ पे देखो अब हमारे पास दो फाइनल इक्वेशन कौन कौन सी आई, एक फर्स्ट आ गया, एक थर्ड आ गया। फर्स्ट और थर्ड में देखिए y के कोफिशिएंट्स बराबर हैं, और क्योंकि साइन सेम है तो इसीलिए क्या करेंगे हम, सब्ट्रैक्ट करेंगे, जिससे कि मेरा y का वैल्यू आ जाए। वह तो, वैसे तो आपको इस एक्सरसाइज में कौन सा मेथड यूज करना है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड। तो यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से भी कर सकते हैं, मैं क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से ही करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देखेंगे ध्यान से, पहले मैं इसको जनरल इक्वेशन बना लूँ दो, एक मेरा हो जाएगा three x minus y minus forty is equal to zero, और दूसरा हो जाएगा two x minus y minus twenty five is equal to zero. ठीक है, अब यहाँ पे रेशियो ले लो, क्या क्या हमारे पास है, तो ए वन इज थ्री।
A two is two, B one is minus one, B two is also minus one, C one is minus forty and C two is minus twenty five. ठीक है, तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड लगाने के लिए मैंने आपको कुछ बताया था। क्या बताया था कि बी वन बी टू से शुरू करो, तो माइनस वन, यहाँ पे भी माइनस वन, के बाद ऑर्डर में लिखते जाओ minus forty minus twenty five, उसके बाद थ्री टू, उसके बाद माइनस वन माइनस। ये जो दोनों चीज़ें आएंगी ये x के नीचे, ये दोनों y के नीचे और ये दोनों वन के नीचे, क्या तो क्रॉस मल्टी। ठीक है, यही हमारा है। तो यहाँ पे सबसे पहले x के नीचे, तो x के नीचे minus one into minus twenty five, minus minus plus twenty five one जा ट्वेंटी फाइव, और माइनस फिर ये minus minus plus forty one जा forty, that is equal to यहाँ पे y अपॉन में इनका मल्टीप्लाई फोर्टी टू जा क्या हो जाएगा एट्टी और माइनस एट्टी हो, और यहाँ पे एक माइनस रहेगा ही, उसके बाद minus twenty five into three तो minus seventy five, minus seventy five ऐसे। ये माइनस से कंफ्यूज मत होना बिल्कुल भी, ये गड़बड़ करोगे तो आंसर गलत आ जाएगा। यहाँ पे वन के नीचे अब इन दोनों का थ्री वन जा three, this is minus one minus और यहाँ पे माइनस टू। ठीक है, अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो ये x अपॉन में twenty five minus forty, so what we get minus fifteen, that is equal to यहाँ y अपॉन में minus eighty minus minus plus seventy five, क्या आएगा minus five, this is equal to यहाँ पे देखो ये one upon minus three minus minus plus, तो माइनस थ्री प्लस टू क्या आएगा माइनस वन। तो इस तरीके से हम इसको सॉल्व करेंगे, x अपॉन में minus fifteen is equal to यहाँ वन अपॉन माइनस वन का मतलब माइनस वन ही होता है, और दूसरा एंड क्या हो जाएगा y अपॉन में minus five is equal to minus one. ठीक है, तो इससे मेरा x की वैल्यू क्या आ गई फिफ्टीन आ गई। ठीक है, और y की वैल्यू क्या आ गई ये ये हो जाएगा फाइव। ठीक है, तो हमारे करेक्ट आंसर कितने, करेक्ट क्वेश्चंस जो, जो करेक्ट आंसर वाले क्वेश्चंस थे वो कितने थे फिफ्टीन, और रॉन्ग आंसर वाले क्वेश्चन कितने थे फाइव। अब इसको आप क्रॉस चेक करके भी देख सकते हो कि तीन नंबर आपको सही पे मिल रहे थे, मैं आपको करके भी दिखा दूं यहाँ पे। तो पंद्रह क्वेश्चन सही थे तो पंद्रह तिया पैंतालीस, फोर्टी फाइव, लेकिन पांच गलत तो पांच पे एक एक नंबर कटेगा तो माइनस फाइव, तो कितना हो गया हमारा चालीस नंबर। तो ठीक है, सेकेंड कंडीशन को देखो, पंद्रह क्वेश्चन तो फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी, और दो नंबर कटेंगे तो फाइव टू जा टेन, तो कितना आ रहा है फिफ्टी, ये भी ठीक है। ठीक है बच्चा, तो ऐसे करेंगे तो इसमें लास्ट में लिखेंगे भी, hence Number of questions, total number of questions, total number of questions is equal to x plus y, 15 plus में 5, तो 20 क्वेश्चन। लेकिन इसमें एक और चीज सोचो, प्रैक्टिकली अगर देखा जाए तो जरूरी थोड़ी है कि बच्चा दो ही तरह के क्वेश्चन करेगा, क्या पता कुछ क्वेश्चन उसने अनअटेम्प्टेड छोड़ रखा हो, है ना, अटेम्प्ट किए ही नहीं हो, लेकिन इसमें उस कंडीशन को नहीं लिया है। इसमें सिर्फ या तो बच्चा करेगा या तो नहीं करेगा, करेगा तो पूरे नंबर मिलेंगे, नहीं करे अगर गलत किया तो रॉन्ग नंबर, मतलब माइनस वन होगा, अगर सही किया तो प्लस फोर, गलत किया तो माइनस टू। सिर्फ यही दो कंडीशन लेके चला है। लेकिन अगर नॉर्मल, अगर आप जनरल कंडीशन में देखोगे तो उसमें क्वेश्चन ये भी तो होता है कि बच्चा पेपर में कुछ क्वेश्चन अनअटेम्प्ट करके आता है, मतलब छोड़ के आता है, तो उस कंडीशन के बारे में यहाँ पे कुछ नहीं बोला, इसीलिए हमारा टोटल क्वेश्चन क्या हो गए, 20 आ गए। ठीक है बच्चा।